Cr.Pc का चैप्टर डिस्कस करेंगे वो है चैप्टर नंबर पाँच, फाइव, अरेस्ट ऑफ पर्सन। गिरफ्तारी किसी व्यक्ति की कैसे की जाती है। तो देखिए जो अरेस्ट करने का है, रवि दीनबंधु म्यूट करिए। इसमें हम लोग सेक्शन नंबर 41, 42, 43, 44 ये सब सेक्शन हम लोग आज कंप्लीट करेंगे। सबसे पहले ये आता है when police officer may arrest without warrant. ऐसी कौन सी कंडीशन होती है जिसमें पुलिस ऑफिसर को WARRANT की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती, बिना WARRANT के वो किसी भी एक्यूज पर्सन को अरेस्ट कर सकता है। देखिए एक कंडीशन हम लोग को मालूम रहती है तो वो एक कंडीशन तो इसमें रखी गई, इसके साथ आठ कंडीशन और है, टोटल नाइन कंडीशन है। इन नाइन कंडीशन में पुलिस ऑफिसर किसी भी पर्सन को बिना WARRANT के अरेस्ट कर सकता है। अब वो नाइन कंडीशन क्या-क्या है इसको ज़रा ध्यान से देखिए। पहला है अगर कोई पर्सन, अगर कोई पर्सन पुलिस ऑफिसर की प्रेजेंस में, उपस्थिति में कोई कॉग्निजेबल ऑफेंस करता है, यानी पुलिस की आंखों के सामने अगर कोई व्यक्ति क्या करता है, कॉग्निजेबल ऑफेंस करता है, तो पुलिस ऑफिसर को अधिकार है कि बिना WARRANT के, बिना देरी किए उस व्यक्ति को अरेस्ट कर ले। क्योंकि देखो आप लोग को हमने पहले भी बताया था कि जो कॉग्निजेबल ऑफेंस होता है वो हीनियस ऑफेंस होता है, गंभीर अपराध होता है। अगर उसको हम लोग जल्दी से जल्दी नहीं रोकते हैं तो एक्यूज पर्सन क्या करता है, उस अपराध के साथ साथ, उस ऑफेंस के साथ साथ और भी ऑफेंस कर डालता है। तो इसीलिए पुलिस ऑफिसर को ये राइट्स दिया गया है कि अगर आपके सामने कोई कॉग्निजेबल ऑफेंस होता है तो बिना देरी किए, बिना मजिस्ट्रेट के परमिशन लिए, बिना कोई पूछताछ किए आप उस व्यक्ति को अरेस्ट कर सकते हैं। नंबर एक। नंबर दो कहा गया है कि अगर कोई व्यक्ति ऐसा है जो सेवन ईयर तक का कोई ऑफेंस करता है,
शुभ संध्या सर।
शुभ संध्या, और पुलिस ऑफिसर को इसके बारे में रीजनेबल कंप्लेंट मिली हुई है, शिकायत मिली हुई है, तो पुलिस ऑफिसर उस व्यक्ति को बिना WARRANT के अरेस्ट कर सकता है। देखिए तीसरा है प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर। जो प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर है वो Cr.Pc के सेक्शन 82 में बनता है। Cr.Pc के सेक्शन 82 में कोई व्यक्ति उद्घोषित अपराधी बनता है, प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर बनता है। तो ये, ये कहा गया कि अगर कोर्ट के ऑर्डर से किसी भी व्यक्ति को प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर बनाया गया है और वो व्यक्ति पुलिस ऑफिसर को दिखाई पड़ता है, किसी भी पुलिस ऑफिसर को, चाहे उस डिस्ट्रिक्ट का या किसी अदर डिस्ट्रिक्ट का, तो पुलिस ऑफिसर उस प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर को, उद्घोषित अपराधी को बिना WRANT के ARREST कर लेगा। <coughs> फिर आता है किसी के कब्जे में, पोजीशन में अगर कोई स्टोलन प्रॉपर्टी मिलती है, अगर किसी व्यक्ति के कब्जे में कोई चोरी की संपत्ति मिलती है तो या तो वो चोर है या तो उसने चोरी की संपत्ति खरीदी है। तो चोर होना दंडनीय अपराध है, ऑफेंस है। अभी IPC क्लास में हमने पढ़ा है ना 379 में ऑफेंस है।
सर।
और चोरी की संपत्ति को खरीदना, स्टोलन प्रॉपर्टी को लेना ऑफेंस है,
भी
जी Sir.
Yes sir.
भी ऑफेंस भी ऑफेंस है।
किस सेक्शन में?
Sir.
चार सौ ग्यारह में सर।
हाँ, तो ये ध्यान रखिएगा, थेफ्ट 397, 379 में पनिशेबल है और स्टोलन प्रॉपर्टी को लेना 411 में है। तो अब क्वेश्चन होता है कि अगर कोई, स्टोलन, कोई स्टोलन प्रॉपर्टी की एफआईआर हुई है और किसी व्यक्ति के कब्जे में मिलती है तो इसका क्या मतलब है? या तो उसी ने चुराया है या उसने चोरी की संपत्ति को खरीदा है। तो दोनों कंडीशन में पुलिस ऑफिसर को यह अधिकार मिला हुआ है कि वो बिना WRANT के उस व्यक्ति को जिसकी कस्टडी में स्टोलन प्रॉपर्टी मिली है उसको क्या कर सकता है, ARREST कर सकता है, बिना मजिस्ट्रेट के WRANT के, बिना किसी के पोजीशन के। फिर है कोई अगर पुलिस ऑफिसर कोई लीगली वर्क कर रहा है, कोई विधिपूर्ण कार्य कर रहा है और उसमें क्या कोई करता है, हिंड्रेंस उत्पन्न करता है, बाधा उत्पन्न करता है। पुलिस अधिकारी के कार्य में अगर कोई व्यक्ति बाधा उत्पन्न करता है, ठीक है, तो पुलिस ऑफिसर को कहा गया है कि उस व्यक्ति को आप बिना WRANT के ARREST कर लीजिए। पुलिस ऑफिसर जो वर्क करता है, लॉफुली वर्क करता है, उसमें आपको कोई बाधा उत्पन्न नहीं करना है क्योंकि उसकी ड्यूटी है। तो अगर आप करते हो तो पुलिस ऑफिसर बिना WRANT के आपको ARREST कर लेगा। अब आता है जो आर्म फोर्स के लोग होते हैं, सशस्त्र सेना के लोग। देखिए, जो आर्म फोर्स की नौकरी होती है वो बिल्कुल अलग तरह की होती है, सिविलियन की नौकरी अलग तरह की होती है। अगर कोई सिविलियन है, सिविल जॉब में है, तो जब उसका संडे होता है या कोई गस्टेड हॉलीडे होता है तो वो चाहे जहाँ घूमे टहले, कोई दिक्कत, घर से बाहर चला जाए, कोई पिकनिक करने चला जाए। लेकिन जो आर्म फोर्स के लोग होते हैं वो अपनी बैरक को, अपने बटालियन को छोड़ सकते हैं जब चाहे तब?
नहीं सर।
बिल्कुल नहीं। जब तक कि उनका जो ब्रिगेडियर है, जो उनका कमांडर है, जो भी उनका इंचार्ज है, उसके रिटर्न परमिशन से आप उसके बाहर जा ही नहीं सकते।
अब अगर मान लो कोई व्यक्ति आर्म फोर्स को क्या किया है, भाग गया, वहाँ से निकल के भाग गया, जिसको कहते हैं भगोड़ा। तो ये कहा गया कि अगर कोई भी व्यक्ति आर्म फोर्स को बिना परमिशन के छोड़ के चला जाता है तो जो सिविल पुलिस होती है उसको पूरा अधिकार है बिना WARRANT के उसको अरेस्ट कर ले। अब क्वेश्चन होता है कि जो पुलिस ऑफिसर उसको अरेस्ट करेगा, अरेस्ट करने के बाद क्या करेगा, मजिस्ट्रेट के पास ले जाएगा या और कुछ करेगा? अगर आर्म फोर्स के किसी व्यक्ति को पुलिस ऑफिसर इसलिए अरेस्ट करता है कि वो आर्म फोर्स का व्यक्ति अपने इंचार्ज के परमिशन के बिना अपनी बटालियन को छोड़ दिया है तो अरेस्ट कर लेगा। तो अरेस्ट करने के बाद कहाँ ले जाएगा उसको?
चौबीस घंटा के अंदर मजिस्ट्रेट के यहाँ।
अच्छा, और बताइए जल्दी से, यही आपको पूछा भी जाएगा।
सर उसका WARRANT तो एफआईआर लॉज नहीं हुआ।
आर्मी को इन्फॉर्म करेगा।
एक एक लोग
आर्मी को इन्फॉर्म करेगा वो।
आर्मी को इन्फॉर्म करेगा। और अच्छा, सेना की पुलिस होती है? सेना की पुलिस होती है कि नहीं होती?
होती है सर, होती है सर, सेना की पुलिस होती है।
हाँ, सेना की पुलिस होती है, तो बस सेना की पुलिस को बुला के दे देगा। ये अपनी कॉपी में लिख लेना, इंटरव्यू में पूछा जाता है कि अगर आर्म फोर्स के पर्सन को पुलिस ऑफिसर सेक्शन 41 में बिना WARRANT के, देखो और सबको अरेस्ट करेगा तो ले जाएगा जुडिशियल मजिस्ट्रेट के पास 24 घंटे के अंदर अंदर, समझे दीन बंधु जी?
जी सर।
हाँ, उसको। और लेकिन अगर आर्म फोर्स को अरेस्ट करेगा तो उसको ले जाएगा, दे देगा सेना की पुलिस को, जो आर्मी की पुलिस होती है उनको। सेना का अपना अलग से न्यायालय होता है, वहाँ पे उसको प्रोड्यूस किया जाएगा और उसके अगेंस्ट प्रोसीडिंग की जाएगी। अब देखिए अगला, यदि कोई व्यक्ति भारत में, इंडिया में ऑफेंस किया और ऑफेंस करके इंडिया की सीमा के बाहर भाग गया, जैसे आप देखते हो हमारे यहाँ ढेर सारे लोग भाग भाग के लंदन में छिपे हुए हैं, तो अगर वो व्यक्ति, जो व्यक्ति भारत की सीमा से भाग गया है, उसको भारत सरकार कैसे ला सकती है? तो इसको देखो दो तरीका है, दो तरीका। चारवीं क्लास में हो,
Yes sir.
कैमरा ऑन करो
Okay sir.
जल्दी से, देखो ध्यान से सुनो हम क्या बता रहे हैं। देखो इंटरनेशनल लॉ है उत्तराखंड में, उत्तराखंड के जुडिशरी में इंटरनेशनल लॉ है कि नहीं है?
सिलेबस है, आता है, अच्छा खासा क्वेश्चन आता है।
है सर।
सुनो इसको ध्यान से, सब लोग सुनिए। देखो, जब कभी कोई पर्सन अपनी कंट्री को छोड़ के दूसरे कंट्री में ऑफेंस करके भाग जाता है, तो अब यहाँ पे इंडियन लॉ नहीं लगेगा, म्युनिसिपल लॉ नहीं लगेगा, अब लगेगी इंटरनेशनल लॉ। तो इंटरनेशनल लॉ में एक टॉपिक होता है एक्स्ट्राडिशन की ट्रीटीज़। एक्स्ट्राडिशन की ट्रीटीज़ जिसको कहते हैं प्रत्यर्पण की संधि। देखो, जो एक्स्ट्राडिशन की ट्रीटीज़ होती है ये बाइलेटरल होती है, ये द्विपक्षीय होती है। ऐसा नहीं कि पचास देश एक साथ कर ले, ये बाइलेटरल होती है। एक्स्ट्राडिशन की ट्रीटीज़ बाइलेटरल होती है, प्रत्यर्पण की संधि द्विपक्षीय होती है। अगर इंडिया के गवर्नमेंट ने यूएस के गवर्नमेंट से कर रखा है, इंडिया के गवर्नमेंट ने यूके के गवर्नमेंट से कर रखा है, तो देखो तब क्या होता है, अगर दो देशों के बीच में एक्स्ट्राडिशन की ट्रीटीज़ है, हमारा ऑफेंडर ऑफेंस करके भाग गया दूसरे कंट्री में और उस कंट्री के साथ हमारा एक्स्ट्राडिशन की ट्रीटीज़ है, प्रत्यर्पण की संधि है। देखो एक्स्ट्राडिशन की ट्रीटीज़ क्या होती है इंटरनेशनल लॉ में, ये एक ऐसी ट्रीटीज़ होती है जिसमें दोनों देश ये एग्रीमेंट करते हैं कि मेरे देश का ऑफेंडर अगर आपके देश में जाता है, आपके देश का ऑफेंडर मेरे देश में आता है, तो जब मैं एक देश डिमांड करेगा दूसरा देश इमीडिएटली उसको हैंड ओवर कर देगा। अगर जिस कंट्री में उसने अपराध किया वो अपराध करके दूसरी कंट्री में भाग गया, दोनों कंट्री के बीच में क्या है, प्रत्यर्पण की संधि, एक्स्ट्राडिशन की ट्रीटीज। तो पहला देश दूसरे देश से जैसे डिमांड करेगा कि मेरा ऑफेंडर आपके देश में गया है, मुझे दीजिए, तो दूसरा देश उस ट्रीटीज़ के द्वारा इमीडिएटली दे देगा। जिन देशों के साथ हमारे एक्स्ट्राडिशन की ट्रीटीज़ नहीं है वो, तो जो भगोड़े होते हैं वो वही देश में जाके छिपते हैं जहाँ पर हमारा एक्स्ट्राडिशन की ट्रीटीज़ नहीं है। जैसे यू यूके, इंग्लैंड के साथ हमारी एक्स्ट्राडिशन की ट्रीटीज़ नहीं है। इतने इसलिए देखो जितने भागते हैं इंडिया को छोड़ छोड़ के, वो कहाँ छिपे हुए हैं? लंदन में तो छिपे हैं। उनको कैसे लाया जाए? तो उसके लिए इंडियन गवर्नमेंट यूके की गवर्नमेंट से कल रिक्वेस्ट कर सकती है कि भाई अब मेरा भगोड़ा है, आप मुझे दे दीजिए। वो दे या ना दे उसकी डिस्क्रिशनरी पावर, विवेकाधीन शक्ति। अब क्वेश्चन ये उठता है कि जो यूके है, इंग्लैंड है, वो क्यों ऑफेंडर को अपने यहाँ शरण देता है?
विजय माल्या, नीरव मोदी, सब क्यों लंदन में रह रहे हैं? उसको फ़ायदा क्या है कि जो दूसरे देश के ऑफेंडर को अपने देश में बाकायदा पूरा प्रोटोकॉल के साथ रखता है? क्या इसका आंसर है आप लोग के पास?
Sir investment.
तो इसका आप आंसर देखिएगा, इनसे बहुत तगड़ा टैक्सेस लेता है यूके की गवर्नमेंट
जी और इन्वेस्टमेंट भी करवाती सर।
और कहती है कि जो हमारे यहाँ मल्टीनेशनल कंपनियाँ या हमारे यहाँ जो रोजी रोजगार उसमें आप पैसा लगाइए। तो इसीलिए <coughs> यहाँ से भागते हैं और वहाँ जाके इन्वेस्ट करके टैक्स दे के ठाट की ज़िंदगी व्यतीत करते हैं। तो ये तो हो गया देखो एक्स्ट्राडिशन की ट्रीटीज़। अब इसको ज़रा से आ जाओ, जो आपको सेवेंथ नंबर का हम समझा रहे थे। अगर कोई ऑफेंडर, अपराधी ऑफेंस करके दूसरे कंट्री में भाग गया, तो जैसे वो एक्स्ट्राडिशन की ट्रीटीज़ के तहत इंडियन क्या नाम है टेरिटरीज में आएगा, भारत के क्षेत्र में जैसे कदम रखेगा, वैसे पुलिस ऑफिसर उसको अरेस्ट कर लेगा बिना WARRANT के। आठवां नंबर है, यदि कोई व्यक्ति कन्विक्टेड है, यदि कोई व्यक्ति कन्विक्टेड है और उसे क्या किया गया है, प्रोविज़न पर छोड़ा गया, परवीक्षा पर छोड़ा गया, सेक्शन 356 सब क्लास 5, 356 के 5 में कि जाओ सुधरने के लिए तुमको हम छोड़ रहे हैं। लेकिन वो अगर प्रोविज़न के नियम को तोड़ता है, फिर कोई ऑफेंस करता है या किसी ऑफेंस में इन्वॉल्व होता है, तो उसको दो पेनाल्टी मिलेगी। पहला तो उसका प्रोविज़न ख़त्म और दूसरा सेकंड वाले में अरेस्ट। बिना WARRANT के पुलिस ऑफिसर उस व्यक्ति को अरेस्ट कर लेगा। लास्ट में नाइन्थ नंबर पे, यदि पुलिस ऑफिसर्स को किसी दूसरे डिस्ट्रिक्ट से, किसी दूसरे स्टेट से ये सूचना मिली है कि एक्स नामक व्यक्ति ऑफेंस करके आपके डिस्ट्रिक्ट के अंदर आ रहा है, आपके स्टेट के अंदर आ रहा है, तो जो पुलिस ऑफिसर्स होते हैं, कंट्रोल रूम में सूचना आती है, तो वो क्या करते हैं, उस डिस्ट्रिक्ट की सीमा को सील कर देते हैं और जितनी गाड़ियाँ, ट्रक, बस, बाइक, कार आती है, सबकी चेकिंग शुरू। अब अगर <coughs> कोई व्यक्ति डाउटफुल मिला तो पुलिस ऑफिसर बिना WARRANT के उसको अरेस्ट कर लेगा। ये जो इतनी पावर पुलिस ऑफिसर को दी गई है, इसलिए दिया गया है कि लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन रहे, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर की प्राथमिक जिम्मेदारी जो प्राइमरी ड्यूटी होती है वह पुलिस ऑफिसर्स पर होती है। और ये कहा गया कि अगर ऐसे कंडीशन में आप मजिस्ट्रेट से परमिशन लेने जाओगे तब तक तो वो भाग जाएगा और फिर वो आपके कस्टडी में नहीं आएगा। इसीलिए पुलिस ऑफिसर को सेक्शन 41 में दे दिया गया ढेर सारी पावर। ठीक, देखो जो सेक्शन नंबर 42 है वो कैसे समझ में आएगी, 42 कैसे समझ में आएगी, उसको पहले ध्यान से समझो। जो सेक्शन नंबर 42 है, arrest on refusal to give name, इसमें कहा गया नाम और पता बताने से इनकार करने पर गिरफ्तार। देखो जो पुलिस रेगुलेशन है जिससे पूरा पुलिस डिपार्टमेंट रेगुलेट होता है, उसमें यह कहा गया है कि जो एसआई होता है, सब इंस्पेक्टर और कांस्टेबल और स्टेशन ऑफिसर एसएचओ, ये तीनों लोगों के लिए डायरेक्शन है। ये कहा गया है कि जो कांस्टेबल रैंक के होते हैं, जो थाने पे रहते हैं, दो दो कांस्टेबल आठ आठ घंटे पर जो पुलिस स्टेशन का जुरिस्डिक्शन है उस पर चक्कर लगाएंगे। आठ घंटे, फिर आठ घंटे, फिर आठ घंटे, यानी दिन में तीन बार। जो सब इंस्पेक्टर है, एसआई है, उसको कहा गया बारह घंटे में एक बार, यानी एक दिन में दो बार। जो स्टेशन इंचार्ज होता है उससे कहा गया चौबीस घंटे में एक बार। देखो जब पुलिस पब्लिक रोड पर आती है, टहलती है, तो क्या होता है, जो अपराधी लोग होते हैं तो भाग जाते हैं, तो ऑफेंस नहीं करते। आप लोग कभी बचपन में देखे होंगे कि पब्लिक रोड पर दो घोड़े पर बैठ के पुलिस वाले जाते रहते थे, कभी देखा कि नहीं?
जी सर।
वो किसी से कुछ बोलते हैं?
नहीं, बस वो गश्त करते हैं घोड़े का।
कुछ नहीं, वो बस कल दो रहेंगे, घोड़े पे बैठे रहेंगे, जाएंगे पूरे थाने की सीमा को चक्कर लगा लेंगे। तो उसको कहते हैं माउंटेड पुलिस, घुड़सवार पुलिस। अब उनका जगह कम हो गया धीरे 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 करते हुए। तो ये कहा गया कि जब कांस्टेबल अपने थाने की सीमा का चक्कर लगा रहा है, सब इंस्पेक्टर थाने की सीमा का चक्कर लगा रहा है, स्टेशन ऑफिसर थाने की सीमा का चक्कर लगा रहा है, और कोई व्यक्ति उसको देख के छिप रहा है, भाग रहा है, पुलिस ऑफिसर ने उससे कहा यहाँ आओ, आया, क्या नाम है? नहीं बता रहा। कहाँ रहते हो? नहीं बता रहा। या नाम बता रहा है, गलत बता रहा है, फिर पूछ रहा है, फिर कुछ और नाम बता रहा है। वो व्यक्ति डाउटफुल पर्सन लगता है, न तो प्रॉपर नाम बता रहे हैं, तो प्रॉपर एड्रेस बता रहा है, जो एड्रेस बता रहा है वो गलत बता रहा है, नाम गलत बता रहा है। तब पुलिस ऑफिसर कहा गया कि भले वो नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस किया हो, भले वो असंज्ञेय अपराध किया हो, आप उसको कस्टडी में ले सकते हैं।
देखो, जो नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस है, असंज्ञेय अपराध है, आपको बताया गया था कि नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस में पुलिस ऑफिसर किसी को बिना WARRANT के गिरफ्तार नहीं कर सकता। उसी का एक्सेप्शन है फोर्टी टू, बयालीस। जब कोई पर्सन डाउटफुल नज़र आता है और भले ये पता चलता है कि उसने नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस किया है, तो पुलिस ऑफिसर उसको क्या कर सकता है, कस्टडी में ले सकता है। क्वेश्चन उठता है किस लिए कस्टडी में लेगा, वो तो नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस किया है ना, तो कस्टडी में क्यों लेना चाहते हो? तो कस्टडी में लेगा आइडेंटिफिकेशन फिक्स करने के लिए, वो है कौन, उसकी पहचान को साबित करने के लिए कस्टडी में लेगा, उससे पूछताछ करेगा और ये पता लगाएगा कि वो कौन है, इसलिए नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस होने के बाद भी वो अरेस्ट कर सकता है। ये तो देखो पुलिस ऑफिसर है इकतालीस और बयालीस। अब आता है क्या प्राइवेट व्यक्ति भी किसी को गिरफ्तार कर सकता है? तो देखो लॉ में प्राइवेट व्यक्ति किसको कहते हैं, लॉ में प्राइवेट व्यक्ति है कौन, तो ये ध्यान रखिएगा, दो लोग को माइनस कर दीजिए, दो लोग को माइनस कर दीजिए, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन, जिला प्रशासन, पुलिस प्रशासन। जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन होते हैं, जिनको आपको सेक्शन नंबर सिक्स में बताया गया था, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट, कार्यपालक मजिस्ट्रेट, और <laughs> दूसरा पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन। इन लोग के अलावा कोर्ट को छोड़ के, न्यायालय को छोड़ के जितने हैं सबके सब प्राइवेट। चाहे आप डॉक्टर हो, चाहे आप इंजीनियर हो, चाहे आप जो है किसी भी पोस्ट पर हो, चाहे आप बिजनेसमैन हो, कुछ भी हो, लॉ की दृष्टि में आप हैं प्राइवेट व्यक्ति। क्योंकि ये कहा गया है कि जो पुलिस प्रशासन है और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, दोनों को कहा गया है कि आप किसी भी एक्यूज़ को अरेस्ट कर सकते हैं। अभी आगे आप पढ़ेंगे जो मजिस्ट्रेट लोग होते हैं वो भी अरेस्ट करते हैं, आज ही पढ़ाएंगे आपको। तो होता क्या है कि जो मजिस्ट्रेट होते हैं या पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन होते हैं, वो किसी भी डिस्ट्रिक्ट के पॉपुलेशन के रेशियो में बहुत कम होते हैं, बहुत कम होते हैं। आप जिस भी डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं वहाँ की पॉपुलेशन देख लीजिए और वहाँ पे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन के ऑफिसर्स को काउंट कर लीजिए, तो वो मिलेंगे आपको वन परसेंट से भी कम, एक परसेंट से भी कम। आप लोग अपने अपने डिस्ट्रिक्ट को देख लीजिएगा। अब आता है कि एक परसेंट से कम जो लोग, एक परसेंट से लोग जिनके ऊपर जिम्मेदारी दी गई कि आप लॉ एंड ऑर्डर को कंट्रोल करिए, और किसके लिए, 99% के अबव के लिए। तो कैसे करें?
तो इसके लिए जब नई Crpc बन रही थी 1973 में, तो सेक्शन नंबर तिरालीस, फोर्टी थ्री में जो प्राइवेट व्यक्ति है, निजी व्यक्ति है, उनको भी राइट्स दे दिया गया। 99% को भी राइट्स दे दिया गया कि अगर आपके सामने कोई ऑफेंस होता है तो आप किसी भी व्यक्ति को गिरफ्तार कर सकते हैं। Arrest by private person and procedure on such arrest. अब ये सेक्शन में तो ये कहा गया कि वो ऑफेंस कॉग्निजेबल हो, नॉन बेलेबल हो। क्वेश्चन यहाँ पे ये उठता है कि प्राइवेट व्यक्ति को कैसे पता चलेगा कि जो ये ऑफेंस हो रहा है ये कॉग्निजेबल है और नॉन बेलेबल है, कैसे पता चलेगा उसको? और एक्ट में यही कहा गया है कि प्राइवेट व्यक्ति जो अरेस्ट करेगा किसी भी एक्यूज पर्सन को, वो एक्यूज पर्सन के ऊपर जो ऑफेंस किया है वो कॉग्निजेबल हो और नॉन बेलेबल हो, तो उसको कैसे पता चलेगा? या तो लॉ ग्रेजुएट को नहीं क्लियर रहता तो प्राइवेट व्यक्ति से आप कैसे उम्मीद करते हैं, तो कैसे वो अरेस्ट करेगा? और एक तरफ कहा गया आप अरेस्ट करिए, तो देखो इसका आंसर आप लोग ये बताना कि अगर कोई भी ऑफेंस हो रहा है, कॉग्निजेबल है या क्या है, इससे कोई मतलब नहीं। अगर कोई ऑफेंस हो रहा है तो प्राइवेट व्यक्ति चाहे तो उस व्यक्ति को क्या कर सकता है, अरेस्ट कर सकता है। अरेस्ट और कस्टडी दो शब्द है, तो पहले अरेस्ट होता है कि पहले कस्टडी होती है?
अरेस्ट होता है।
अरेस्ट होगा।
अरेस्ट होता है।
बताइए जा रहा हूँ, पहले अरेस्ट होगा पहले कस्टडी होगी?
पहले अरेस्ट होगा सर।
अरेस्ट होगा सर।
क्यों बचपन से तो पढ़े आ रहे हो कि मुर्गी पहले आई कि अंडा, वो अंडा पहले आया, तो वो प्रॉब्लम तो नहीं सॉल्व हुई आज तक। तो ये लेकिन अपने लॉ में प्रॉब्लम सॉल्व है, पहले अरेस्ट तब कस्टडी, पहले अरेस्ट तब कस्टडी।
उसके बाद कस्टडी है।
प्राइवेट व्यक्ति कस्टडी में नहीं लेता, केवल अरेस्ट करता है। जो कस्टडी होती है या तो पुलिस कस्टडी होगी या जुडिशियल कस्टडी होगी। कभी प्राइवेट कस्टडी कोई शब्द सुना Crpc में या किसी एक्ट में?
नहीं।
नहीं सर।
कस्टडी केवल दो होगी, या तो पुलिस कस्टडी या तो जुडिशियल कस्टडी। तो जो प्राइवेट व्यक्ति करता है वो ध्यान रखिएगा, आंसर दीजिएगा, प्राइवेट व्यक्ति करता है अरेस्ट। अरेस्ट का मतलब क्या है? तब तक उसको अपने पास रखे जब तक कि पुलिस वाला आ ना जाए। जैसे आप किसी भी प्राइवेट व्यक्ति, किसी भी एक्यूज पर्सन को अरेस्ट करें, इमीडिएटली पुलिस को सूचना दे दे, या तो उसको लेके पुलिस ऑफिसर के पास चला जाए, और नहीं तो पुलिस के आने तक इंतज़ार करें। पुलिस आई, उसको हैंड ओवर कर दोगे। अब पुलिस तय करेगी कि आगे क्या होना है। ठीक।
अब आता है धारा नंबर चवालीस, मजिस्ट्रेट द्वारा गिरफ्तारी। कौन से मजिस्ट्रेट, कार्यपालक या न्यायिक, एग्जीक्यूटिव या जुडिशियल? ये यहाँ पर क्वेश्चन आता है।
दोनों सर।
यहाँ पर ये क्वेश्चन अराइज होता है कि जो सेक्शन नंबर चवालीस है इसमें एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट को पावर दी गई कि जुडिशियल को। तो आप लोग पहले इसका आंसर लिख लेना, बोथ, बोथ, बोथ।
एग्जीक्यूटिव के सर।
अब देखो कैसे ये कहा गया है कि अगर किसी भी मजिस्ट्रेट के सामने कोई ऑफेंस होता है, अच्छा मान लो जज साहब न्यायिक मजिस्ट्रेट कोर्ट में बैठे हैं, second class, first class, C G M, additional session जज कोई बैठा है और उनके सामने उनके कोर्ट में कोई ऑफेंस करता है, तो वो क्या करेंगे, क्या करेंगे वो?
गिरफ्तार करेंगे।
गिरफ्तार करेंगे तुरंत।
तो जेल भेज देंगे।
सर।
क्रिमिनल कोर्ट में वहाँ पर बैठा रहता है कोर्ट मोहर्रिल, दैट इज द कांस्टेबल, बोलेंगे इसको तुरंत पकड़ो, तुरंत पकड़ो।
गार्ड
तो ये ध्यान रखिएगा, अगर मजिस्ट्रेट के सामने कोई ऑफेंस होता है, मान लीजिए एक मजिस्ट्रेट मॉर्निंग वॉक पर जा रहे हैं, सुबह टहलने जा रहे हैं, वहीं पर ए और बी एक दूसरे से लड़ाई कर रहे हैं, ऑफेंस हो रहा है, तो क्या करेंगे? इग्नोर करके आगे बढ़ जाएंगे या कुछ करेंगे?
पुलिस को सूचना देंगे, पुलिस को बुलाकर उसको अरेस्ट करवाएंगे।
तुरंत। अगर वो इग्नोर करके गए, ब्रीच ऑफ ड्यूटी। अच्छा मान लीजिए वकील साहब इग्नोर करके चले गए, तब पाठक जी जा रहे हैं, कौन बला ले सुबह सुबह, तब फिर अगर वकील साहब इग्नोर करके आगे बढ़ गए तो वकील साहब पे कोई एक्शन होगा?
कोई बात नहीं।
नो,
कोई एक्शन नहीं होगा सर।
नो। लेकिन अगर एडवोकेट, अरे सॉरी, जज साहब जा रहे हैं तब उनको एक्शन लेना, पुलिस वाला जा रहा है तब एक्शन लेना पड़ेगा। तो वो क्या करेंगे, या तो किसी प्राइवेट व्यक्ति को निर्देश करेंगे कि मैं जुडिशल ऑफिसर से उसको अरेस्ट करो, या पुलिस को इन्फॉर्म करेंगे इसको अरेस्ट करो, उनको करना पड़ेगा। तो अब देखो जो ये पूरा मिला हुआ है, सेक्शन नंबर इकतालीस में पुलिस ऑफिसर को बहुत बड़ी पावर मिली हुई है। सेक्शन नंबर 42 में पुलिस ऑफिसर को नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस में भी नेम एंड एड्रेस को कंफर्म करने के लिए पावर मिली हुई है। 43 में जो प्राइवेट व्यक्ति है उनको पावर मिली हुई है कि अगर उनके सामने कोई ऑफेंस होता है कॉग्निजेबल और नॉन बेलेबल, वो भी अरेस्ट कर सकते हैं। धारा नंबर 44 में मजिस्ट्रेटों को ये पावर मिला हुआ है कि अगर उनके कस्टडी, उनके सामने या उनके प्रेजेंस में कोई ऑफेंस होता है तो वो भी अरेस्ट करा सकते हैं। ये इतनी पावर मिली कि अब छूटा कौन, किसको पावर नहीं मिली हुई है?
बोलिए, किसको पावर नहीं मिली हुई है? सबको मिली हुई है। तो ये कहा गया ये पावर क्यों दी गई है सबको? इसलिए दी गई है कि जो हमारा देश है, हमारा देश में, इंडिया में क्या क्या सिस्टम है? रूल्स ऑफ लॉ, विधि का शासन। इंडिया में रूल्स ऑफ लॉ है कि नहीं है? विधि का शासन है। देश कैसे चल रहा है?
बिल्कुल है सर, बिल्कुल।
देश कैसे चल रहा है? रूल्स रेगुलेशन से चल रहा है कि ऐसे मनमौजी चल रहा है?
रूल रेगुलेशन से चल रहा है।
रूल्स रेगुलेशन। और ये रूल्स ऑफ लॉ हम लोगों ने कहाँ से लिए हैं? इंग्लैंड से। और जो इसके ओरिजिनेटर है उनका नाम है प्रोफेसर डाइसी। ठीक, तो ये ध्यान रखिएगा कि जो रूल्स और रेगुलेशन है तभी चलेगा जब लॉ का प्रोविज़न ठीक से लागू हो सके। लॉ का प्रोविज़न कैसे ठीक से लागू होगा? जब पुलिस ऑफिसर्स को पावर दिया जाए, जब मजिस्ट्रेटों को पावर दिया जाए, जब प्राइवेट व्यक्तियों को पावर दिया जाए, तो क्या होगा? जो लॉ है वो मेंटेन रहेगा, जिसको हम लोग कहते हैं लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना। लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए ये सारी व्यवस्था बनाई गई है CrpC में। समझ में आया सबको?
सर अगर जुरिडिक्शन के बाहर अगर कोई अपराध होता है मजिस्ट्रेट के सामने तो क्या वहाँ भी वो करवा सकते हैं?
हाँ बिल्कुल रहेगा। जज साहब हर जगह पे जज रहते हैं। जज साहब अभी प्रयागराज में जो इलाहाबाद हाई कोर्ट है वहाँ पे एक सीनियर जज साहब हैं, वो अपने किसी रिलेशन को आए हुए थे, रिलेटिव, उनको छोड़ने के लिए प्लेटफॉर्म पर गए और उनको प्लेटफॉर्म पर बहुत ज़्यादा इनरेगुलरिटीज़ दिखाई पड़ी। प्रॉपर बैठने की जगह नहीं थी, कुछ नहीं थी, उनको लगा। और सुबह आठ बजे, ध्यान से सुनिए पाठक जी, बहुत ध्यान से, सुबह आठ बजे वो गए थे। जैसे वो गए, मात्र दस मिनट के अंदर जब उनको सारी इनरेगुलरिटीज़ दिखाई पड़ी तो उन्होंने जीएम को तुरंत तलब किया, जनरल मैनेजर नॉर्दर्न इंडिया। जो नॉर्दर्न इंडिया के जीएम होते हैं रेलवे के, वो प्रयाग इलाहाबादी में बैठते हैं। तुरंत बोला उनको, पंद्रह मिनट के अंदर जीएम आ गए, जीएम के साथ पूरी उनकी बटालियन आ गई। और उन्होंने कहा, जज साहब ने, ओरल चल रहा है वहाँ पर, जज साहब ने कहा कल, बोले 24 घंटे का समय दिया जाता है और ये प्लेटफॉर्म आपका जो रेलवे एक्ट में जितनी बातें कही गई सब के सब के साथ फुलफिल होना चाहिए। रेलवे एक्ट में कहा गया पैसेंजर के लिए पानी की व्यवस्था हो, चेयर की व्यवस्था हो, फैन की व्यवस्था हो, ठीक है, टॉयलेट पर परा होना चाहिए सब, और नीट एंड क्लीन। आप समझिए, अब बोले 10 बजे आप मेरे कोर्ट में अपीयर होके पूरी वीडियोग्राफी के साथ आइए।
आप समझिए दस बजे से काम लग गया वहाँ पे, पूरी रात काम हुआ। और कभी आप लोग आइए वहाँ पर देखिए जो कि आज प्रयागराज के प्लेटफॉर्म की क्या स्थिति है। और इसके साथ साथ बोले कि ओल्ड लोगों के लिए आपने क्या व्यवस्था की है, जो बुज़ुर्ग लोग हैं, विकलांग हैं, उनके लिए क्या व्यवस्था की है। और 24 घंटे के अंदर अंदर पूरा उसको जिसको कहते हैं नीट एंड क्लीन करके पूरा वीडियोग्राफी बन के जीएम प्लस जो उनके एडवोकेट थे सब लोग कोर्ट में प्रेजेंट हुए। और बोले जज साहब से ये वीडियोग्राफी है और ये हम अपना एफिडेविट दे रहे हैं। तो समझे कंचन कंचन जी, ये होते हैं जज साहब। तो ये मत सोचिएगा ये पावर हमारे हर जज को मिला हुआ है, ये मत सोचिए कि बस केवल उन्हीं को मिला हुआ है।
लेकिन इसका प्रयोग सर एक परसेंट भी लोग नहीं करते हैं,
नहीं भाई, अगर करे तो क्यों नहीं अच्छा होगा
केवल अपना लाभ देखते हैं।
भाई। देखिए, अगर आप जज की कुर्सी पर बैठकर भी अपना लाभ देखेंगे तो आपका जीवन ही निरर्थक है, हम तो ये कहेंगे।
सर अभी हम लोग प्रैक्टिस में हैं, देखते हैं कोई अगर मुकदमा है, कंपाउंडेबल है, सुलहनामे के आधार पर अगर वह समाप्त हो जाने वाले हो जाने वाला है, उसमें भी कोटा के लिए जानबूझकर दो दो को तीन तीन को गवाही कराएँगे, उसको ट्रायल कराएँगे, तब जा करके उसको फैसला देंगे।
बड़ा हाँ, वो कोर्ट कोर्ट का आ गया ना, इतना आपको कोटा देना है काम करके।
जो अब तब तमाम मुकदमे पड़े हुए हैं, उसको ट्रायल करके उसमें मेहनत करके करा लें, लेकिन जो उसी तरह से समाप्त हो जाने वाला है उसको चाहेंगे करना। इस तरह से देख करके बहुत ही तकलीफ होता है।
नहीं, कुछ तो दोनों लोगों का है, बार और बेंच के दोनों की गलती होती है। बार भी केस को खींचता है, बेंच भी केस को खींचता है। तो अगर दोनों में तालमेल अच्छा होता है, देखिए ऑनरेबल हाई कोर्ट के जजेस को कोटा नहीं देना है तो वो लोग क्या करते हैं, धड़ाधड़ आर्डर करते हैं। एक जो समस्या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में आ गई है, हर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में सारे मजिस्ट्रेटों को, सारे जज को कोटा देना है सिक्सटी पॉइंट का, तो वो कोटा के लिए दिन भर परेशान रहते हैं।
तो नहीं करेंगे।
चलिए <coughs> अब देखो, अगर मान लीजिए कोई व्यक्ति ऑफेंस किया, ऑफेंस करने के बाद वो पकड़ में नहीं आ रहा है, पुलिस ने भी पूरा प्रयास किया, प्राइवेट व्यक्ति ने भी किया, मजिस्ट्रेटों ने भी किया, लेकिन वो पकड़ में नहीं आ रहा है। तब इसके लिए क्या होता है, power to compel appearance. Court को यह पावर दिया गया है सेक्शन 61 से 90 में कि अगर कोई पर्सन ऑफेंस करके भाग रहा है, छिप रहा है, अपना जगह बार बार बदल रहा है, तो कोर्ट को ये पावर दिया गया है कि उसको आप कंपेल करिए, विवश करिए एक्यूज को कि कोर्ट के सामने आइए।
तो देखो, सबसे जो सिंपल तरीका होता है किसी को बुलाने के लिए, चाहे वो एक्यूज्ड हो, चाहे वो विटनेसेस हो, जिसको कोर्ट ज़रूरत समझती है कि इनको कोर्ट में आना है, तो उनको बुलाने का सबसे हल्का, सबसे छोटा तरीका है सम्मन। सबसे हल्का, क्योंकि सम्मन में क्या होता है, जो सम्मन लेके पुलिस वाला जाता है वो कभी भी उस क्या नाम है पार्टीज़ को न तो अरेस्ट करेगा, चाहे वो विटनेसेस हो चाहे वो पार्टीज़ हो, किसी को अरेस्ट, बस सूचना देगा कि देखिए आपके खिलाफ ये डेट कोर्ट में लगी हुई है, इस डेट को इतने बजे आप इस कोर्ट में फिजिकली अपीयर हो जाइएगा। सबसे सिंपल तरीका सम्मन। तो देखिए जो सम्मन होता है, आप लोग के प्री के एग्ज़ाम में आता है कि जो सम्मन होता है इसका जो प्रोफार्मा है, प्रारूप है, वो किस सेक्शन में है, और सम्मन को सर्व कैसे किया जाता है वो किस सेक्शन में है। तो सम्मन का प्रारूप यानी form of the summon, proforma of the summon, ये है सेक्शन नंबर 61 में। 61 में ठीक से समझ के पीटी में टिक लगाना आप लोग।
सर थोड़ा सम्मन क्या है वो बता दीजिए।
सम्मन एक सूचना है, सम्मन एक सूचना है, न्यायालय के द्वारा भेजी जाती है, जिसमें कोर्ट क्या करता है और जो सम्मन का प्रारूप है, सम्मन में कौन कौन सी बात लिखी जाएगी, वो कहाँ मिलेगी, वो मिलेगी Crpc के शेड्यूल्स नंबर दो में, एक में नहीं दो में। जब से Crpc की शेड्यूल अनुसूची नंबर दो आप देखोगे तो वहाँ पे लिखा हुआ है सम्मन का प्रारूप, उसी प्रारूप को मजिस्ट्रेट लोग फॉलो करते हैं। तो वो क्या करते हैं, सम्मन दो कॉपी में बनता है, दो कॉपी में, ये सब सब प्री में आता है। ओरिजिनल कॉपी कोर्ट अपने पास रखती है, जो उसकी सेकंड कॉपी होती है वो कंसर्न पुलिस स्टेशन को भेज दी जाती है क्रिमिनल केसेस में कि आप इस कॉपी को सर्व कराइए। किसको सर्व कराइए? जिसके नाम सम्मन है। सम्मन हर समय या तो एक्यूज के नाम होगा, या तो विटनेसेस के नाम होगा, या पार्टीज के नाम होगा। तो पुलिस ऑफिसर क्या करता है, उस सम्मन को क्या करता है, सर्व कराता है। सर्व को उर्दू में बोलते हैं तामीला, पहुंचाना। अब देखो पहुंचाने का तरीका क्या है, अगर वो पर्सन जिसके नाम सम्मन इश्यू हुआ है वो गवर्नमेंट जॉब में है, सरकारी नौकरी में, तो ये कहा गया कि जो उसका हेड ऑफ डिपार्टमेंट है, जिस डिपार्टमेंट पर वो काम करता है, उसके हेड ऑफ डिपार्टमेंट को सम्मन को आप सर्व कर दीजिए, बता दीजिए कि आपके यहाँ जो एम्प्लाई है वो उसको कोर्ट बुलाए गए। वहाँ पर अगर वो मिल जाता है अपने ऑफिस में तो उसको वहीं पर सर्व करा दो, नहीं मिलता तो उसके हेड ऑफ डिपार्टमेंट को सर्व करा दो। तो अगर वो व्यक्ति मिल जाता है तो सम्मन के बैक साइड में पीछे उसका सिग्नेचर करा लेता है पुलिस वाला, कहता देखो पढ़ लो, पढ़ने के बाद बैक साइड में आप सिग्नेचर कर दो कि मुझ मैंने सम्मन को पढ़ लिया। हेड ऑफ डिपार्टमेंट को देना पड़ा, उसने भी पढ़ लिया, सिग्नेचर करके दे दिया। अब वो पुलिस वाला फिर उसी तरीके से वापस कर देता है कोर्ट को। कोर्ट पे पहुंच जाता है तो उसको बोलते हैं सम्मन सर्व्ड हो गया। अगर वो व्यक्ति कोई प्राइवेट बिजनेस करता है, अपना कोई दुकान चलाता है, कोई बिजनेस करता है, तो जिस प्लेस पर उसकी दुकान है, शॉप है, वहाँ पर सम्मन का तामीला कराया जाएगा। मिल गया दुकान पे तो उसको दिखा दिया जाएगा और दिखा के बस पीछे सिग्नेचर कर लिया जाएगा, उसके बाद वो सम्मन लेके चला जाएगा पुलिस वाला। अगर वो न तो सरकारी नौकरी करता है, न तो कोई प्राइवेट नौकरी करता है, उसका कोई एग्जैक्ट एड्रेस नहीं है, तब उसके घर जाती है, जो एड्रेस उसका होता है वहाँ पे गया, मिल गया तो मिल गया तो पीछे सिग्नेचर कराएगा, बोलेगा डेट टाइम नोट कर लो। सम्मन में रहता है किस मामले में आपको बुलाया गया है, किस डेट को बुलाया गया है, कितने बजे बुलाया गया है, किस कोर्ट ने बुलाया है। आप देख लो, नोट करना चाहो नोट कर लो, पीछे सिग्नेचर करो, दे दो वापस पुलिस वाले को। अगर सारे चीज़ों के बाद भी पता चलता है न तो वो सरकारी नौकरी भी है, न तो कोई प्राइवेट नौकरी में है, न तो घर पे मिलता है, न तो कोई दुकान उसकी है, घर से भी लापता, तब यह कहा गया उस सम्मन की कॉपी उसके घर के किसी विजिबल प्लेस पर, उसका जो निवास स्थान है, उसका जो मेन घर है, उसके किसी विजिबल प्लेस पर जहाँ दिखाई पड़े वहाँ पे क्या करो, पेस्ट कर दो, जिसको कहा जाता है चस्पा, पेस्ट कर दीजिए। यानी कि जो उसके घर का मुख्य द्वार हो, एंट्री हो, यानी जहाँ आसानी से देखा जा सके, तो ये माना जाएगा कि सम्मन सर्व हो गया। अब मान लीजिए कि 10 मार्च को किसी को कोर्ट ने बुलाया, आज 6 मार्च है, कि 10 मार्च को 10 बजे आप ए सी जी एम फोर्थ की कोर्ट में आए। अब दो बातें हैं, या तो उसको सम्मन सर्व हो चुका है, या सम्मन नहीं सर्व हुआ, उसके घर पर चिपका हुआ है, उसको पता चल गया। <clears throat> तो 10 मार्च को अगर वो कोर्ट में आ गया, तब कोर्ट जिस पर्पज़ से उसको बुलाई वो पर्पज़ सॉल्व करेगी, आगे प्रोसीजर अडॉप्ट करेगी। लेकिन 10 तारीख को वो नहीं आया, कोर्ट ने उसकी फाइल के अनुसार पुकार कराया। कोर्ट में क्या होता है कि जो फाइल होती है उसमें जो पर्सन होता है उसका पुकार कराया जाता है कि अगर वो कोर्ट के बाहर कहीं बैठा बैठा है तो आ जाए। आ गया तो ठीक, नहीं आया तो जब नहीं आया तो जो कोर्ट होती है, लिबरल कोर्ट होती है, वो क्या करती है, फाइल को रख देती है, एक घंटे बाद फिर पुकार करा लेती है। नहीं आया तब कोर्ट क्या करेगी, अगर वो व्यक्ति नहीं आया तो बी डब्ल्यू बेलेबल WRANT का आदेश देके तब उठेगी। ठीक है। देखो जो बी बी डब्ल्यू होता है, बेलेबल WRANT, जमानती अपराध, जमानती WRANT, धारा सत्तर। इसमें यह कहा गया कि ये जो WRANT होता है ये पुलिस ऑफिसर को डायरेक्शन होता है। सम्मन डायरेक्शन किसको होता है? एक्यूज पर्सन को, पार्टीज को, विटनेसेस को। लेकिन जो WRANT होता है, बेलेबल WRANT, ये पुलिस ऑफिसर को डायरेक्शन होता है। पुलिस ऑफिसर से कहा जाता है कि आप इसको पकड़ के ले आइए, पकड़ के ले आइए। तो पुलिस ऑफिसर को क्या करता है कि उसके घर पर, अब आप लोग सुनते हो ना दबिश, दबिश सुनते हो नहीं नाम? पुलिस वाले रात में शुरू करते हैं दस बजे और ये चलता है दो ढाई बजे रात तक। जिसके जिसके खिलाफ कोर्ट से उनको,
सर गश्ती गश्ती।
व्यक्ति।
हाँ गश्ती तो दूसरी चीज़ है, गश्ती तो पेट्रोलिंग है जो वो टहलते रहते हैं रात में। लेकिन जिसके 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 खिलाफ उनको सर्च WRANT है, बेलेबल WRANT है,
जी सर।
सर गजट क्या होता है सर? गजट के बाद ना सर WRANT इशू करते हैं या फिर?
नहीं गजट तो अलग चीज़ है, गजट तो वो शासनादेश होता है, वो नहीं। तो देखो इसमें क्या होता है, अब पुलिस ऑफिसर मदद किसकी लेता है? मुखबिर की, जो आप लोग को इंडियन EVIDENCE एक्ट में हमने पढ़ाया है। मुखबिर से पूछता है क्या ये कै बजे आता है घर में, ये करता है। मुखबिर ने बताया कि ये ग्यारह बजे रात में आता है, ये दस बजे रात में आता है और सुबह छः बजे भाग जाता है। तो उन्होंने कहा ठीक। तो वो देखे होंगे रात में पुलिस वाले, आठ दस पुलिस वाले, उनके सब इंस्पेक्टर सब लोग, क्यों भाई विशाल, विशाल को ज़्यादा नॉलेज होगी। तब वो क्या करते हैं, भड़ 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 दरवाज़ा खटखटाए, गेट खटखटाए, निकल बाहर निकल बाहर।
जी सर।
तो बड़ा वो भयानक दृश्य बना के सब आते हैं। ठीक है। अगर पकड़ गया, पब्लिक प्लेस पर मिल गया, रात में पकड़ गया, किसी भी तरह पकड़ा गया, लेकिन वो कहता है कि मैं दो प्रतिष्ठित व्यक्ति को दे रहा हूँ, रिप्यूटेटेड पर्सन, जो मेरी बेल लेंगे और वो इस बात की गारंटी लेंगे कि जो डेट कोर्ट ने लगाया उस डेट पर हम हाजिर हो जाएँगे। इसीलिए इसका नाम बेलेबल WRANT। तो अगर दो रिप्यूटेटेड पर्सन इस बात की गारंटी ले लेते हैं कि आप इसको मत ले जाइए, हम इसको लाएँगे कोर्ट फिक्स्ड डेट पर, तो पुलिस ऑफिसर को ये राइट्स मिला हुआ है कि अरेस्ट पर्सन को बेल पर छोड़ सकता है कि ठीक है, आप दोनों की ज़िम्मेदारी पर हम छोड़ रहे हैं, आप इसको इस डेट को ले आना। मान लीजिए दस मार्च की डेट लगी हुई है, अब दस मार्च को वो दोनों व्यक्ति की ज़िम्मेदारी है कि उस व्यक्ति को ले आवें, ले आ दिए, दोनों व्यक्ति की ज़िम्मेदारी ख़त्म। अब कोर्ट को उसको जो करना हो करेगा। लेकिन अगर 10 मार्च को वो नहीं आए तब 10 मार्च को ना वो दोनों व्यक्ति आए और ना वो एक्यूज पर्सन आया,
तब एनबीडब्ल्यू होगा।
तब उन दोनों व्यक्तियों का क्या होगा? पहले तो हम ये जानें, जो दो व्यक्तियों ने जमानत लिया है उनका क्या होगा? बताइए काशीलाल जी, दोनों व्यक्तियों का क्या होगा,
जमान।
जितने का
उनके खिलाफ ही एक्शन कोर्ट के द्वारा लिया जाएगा।
क्या एक्शन लिया जाएगा?
उनको सम्मन भेजा जाएगा।
समन भेजा जाए। अच्छा, बेटा को WARRANT, बाप को सम्मन।
उनके ना उनके खिलाफ ही वार
देखो, जब जमानत लेते हैं तो किसी अमाउंट पर लेते हैं। जैसे पुलिस वाला कहा कि पाँच पाँच हज़ार रुपए की जमानत दो तभी हम छोड़ेंगे इसको, दस दस के दो तब छोड़ेंगे। तो ये ध्यान रखिएगा, अब उनसे दो कोर्ट दो ऑर्डर करेगी, उन दोनों को बोलेगी कि आप लोग दस दस हज़ार रुपया आके जमा करिए, और जो एक्यूज्ड है उसके खिलाफ एक्शन लेगी NBW, non bailable warrant, non bailable warrant, दो एक्शन होगा। उन दोनों व्यक्ति, मान लीजिए दस दस हज़ार पे दो गारंटर ने बेल लिया, तो उनको दस दस हज़ार रुपये देने के लिए ऑर्डर करेगा कोर्ट कि आप जाके ट्रेजरी ऑफिस में, कोषागार में, सरकार के उसमें जमा करके रसीद ला के हमको दे दीजिए। अब इन्हें दस हज़ार लेके आप जज साहब के घर चले गए, लीजिए जज साहब, प्रैक्टिकल भी बता दे रहे हैं और थ्योरी भी बता दे रहे हैं, ठीक है ना। आपको करना क्या, हर डिस्ट्रिक्ट में जिस ज़िले में आप रहते हैं वहाँ पर ट्रेजरी ऑफिस है, कोषागार, वो कलेक्ट्रेट के आसपास होती है, और ना हो तो जाके देख लीजिएगा। वहाँ पे आप दस हज़ार रुपया डिपॉजिट करेंगे, तीन कॉपी उसकी मिलती है, ओरिजिनल कॉपी वो ले लेगा, दो कॉपी आपको दे देगा, एक अपने पास रखना, एक ला जाके कोर्ट में जमा कर देना कि ये एप्लीकेशन के साथ कि मैंने दस हज़ार रुपया कोषागार में जमा कर दिया। और अगर आपने नहीं जमा किया तब अब आप अरेस्ट हो गए, अब, अब आपको अरेस्ट किया जाएगा।
चल चल अचल
तो ये ध्यान रखिएगा। अब आ जाइए मेन मुद्दे पर, जो 10 मार्च को नहीं आया, न सम्मन पे आया न WARRANT पे आया, अब उसके खिलाफ एनबीडब्ल्यू, नॉन बेलेबल WARRANT. इसमें ये भी थाने के भार सदक अधिकारी के नाम होता है, स्टेशन इंचार्ज के नाम होता है। क्या अब आप इसको पकड़ेंगे तो चाहे दो प्रतिष्ठित व्यक्ति चाहे चार प्रतिष्ठित व्यक्ति, इसको बेल मत देना, मेरे सामने ले आना।
और मैं तय करूंगा कि इसको बेल दे या न दे। देखो, एक फिल्म में एक्ट्रेस होती थी पुरानी, जया प्रदा, नाम जानते हैं?
जी सर।
उनके खिलाफ जो एमपी एमएलए की कोर्ट है, उन्होंने न तो क्या नाम है सम्मन पे आई, न बीडब्ल्यू पे आई, और बीडब्ल्यू को कैंसिल कराने के लिए हाई कोर्ट गई। हाई कोर्ट ने उनके बीडब्ल्यू के एप्लीकेशन को खारिज कर दिया। तो कोर्ट ने क्या किया, उनके खिलाफ एनबीडब्ल्यू डाल दिया, एनबीडब्ल्यू। और एनबीडब्ल्यू डालने के बाद स्टेशन इंचार्ज को फटकार लगाई कि क्यों अभी तक आप इनको अरेस्ट नहीं किए। ऐसा तो नहीं है कि ये जानी मानी एक्ट्रेस भी रही हैं, तो आप इनको पकड़ के चाहे जैसे वो ले आइए। अभी कल ही परसों ऑर्डर हुआ है उनके खिलाफ। तो एनबीडब्ल्यू में पुलिस ऑफिसर की जिम्मेदारी ज़्यादा बढ़ जाती है। अब पुलिस ऑफिसर अगर एनबीडब्ल्यू के बाद उसको पकड़ लाया, कोर्ट में हाजिर कर दिया, तो कोर्ट तय करेगी कि एनबीडब्ल्यू पे हम इसको छोड़े या इसको सज़ा दें। देखते होंगे एनबीडब्ल्यू जब इश्यू होता है तो वो एक्यूज पर्सन या पार्टी एडवोकेट के पास आती है कि वकील साहब मेरा रिकॉल करा दीजिए, एनबीडब्ल्यू ख़त्म करा दीजिए। तो कोर्ट की डिस्क्रिशनरी पावर है कि आपकी एनबीडब्ल्यू को ख़त्म करे या ना ख़त्म करे। एनबीडब्ल्यू पर भी आप नहीं आए, भाग रहे हैं, भाग रहे हैं, भाग रहे हैं। अब आ जाता है सेक्शन 82। 82 को क्या बोलते हैं? प्रोक्लेमेशन फॉर पर्सन एब्सकॉन्डिंग। अब ध्यान रखिए, अभी तक एक्यूज पर्सन को कौन ढूंढ रहा था? Concerned police station. जिस पुलिस स्टेशन के अंदर ऑफेंस किया है वो पुलिस ऑफिसर ढूंढ रहा था। 82 में अब पूरा डिस्ट्रिक्ट का पुलिस ढूंढना शुरू कर देगा, पूरा डिस्ट्रिक्ट का पुलिस। और क्या होगा, जिस जब कभी किसी को प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर बनाया जाता है, उद्घोषित अपराधी, तब यहाँ पे आ जाती है media, print media, electronic media. Paper में निकाल दिया जाता है, टीवी ट्रांजिस्टर में दे दिया जाता है, दीवारों पे पोस्टर चिपका दिया जाता है। और अगर वो ज़्यादा बड़ा अपराधी है तो पुलिस वाला लिख देता है बीस हज़ार का इनामी बदमाश, पचास हज़ार रुपये का इनामी बदमाश, सूचना देने वाले को बीस हज़ार रुपया दिया जाएगा। पढ़ते हैं ना कभी कभी लिखा लिखा रहता है
इश्तेहार सर।
इश्तेहार। आपका तो नहीं छपा सोनू?
नहीं सर।
हाँ, तो ये ध्यान रखिएगा, अब वो मामला बढ़ गया डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, ठीक।
जो ये प्रोक्लेम्ड प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर बनाया गया है, थर्टी डेज, तीस दिन का समय दिया जाता है। अगर तीस दिन के भीतर पुलिस पकड़ लेती है या वो खुद भी कोर्ट में आकर सरेंडर कर जाता है, अगर वो कोर्ट में सरेंडर कर जाता है तो उसके खिलाफ प्रीवियस में जितने भी कार्रवाई चली है, चाहे वो एनबीडब्ल्यू की, चाहे बीडब्ल्यू की, चाहे सम्मन की, सब कैंसिल हो जाती है। क्वेश्चन उठता है क्यों? जो उसके खिलाफ सम्मन की प्रोसीडिंग चली थी, बीडब्ल्यू की प्रोसीडिंग चली थी, एनबीडब्ल्यू की प्रोसीडिंग चली थी, उसका मोटिव क्या था? कोर्ट में आओ, यही तो उसका मोटिव था ना। कंपेल टू, क्या क्या इसका टॉपिक है कि उसको कंपेल करिए कि मेरे सामने आए। कौन कंपेल करेगा? Court. Process to compel appearance, कि मेरे सामने फिजिकली आप आओ, आ गया, चाहे वो बी डब्ल्यू पर आ जाए, चाहे एन बी डब्ल्यू पर आ जाए, चाहे प्रोक्लेमेशन पर आ जाए, तो उसकी जित, उसके खिलाफ जितनी भी प्रीवियस की प्रोसीडिंग है सबके सब कैंसिल। अब जिस लिए बुलाया गया वो मैटर आगे बढ़ेगा कोर्ट में, लेकिन थर्टी डेज बीत गया। तीस दिन बीतने के बाद न तो पुलिस पकड़ पाई, न तो वो कोर्ट में सरेंडर किया। तब कोर्ट क्या करती है, अगला एक्शन लेती है अटैचमेंट, कुर्की। अब कोर्ट कहती है कि कुर्की, तो कुर्की में क्या होता है, एट्टी थ्री।
83
<coughs> कुर्की में क्या होगा,
उसका घर तोड़ के सर संपत्ति जब्त करेगा, चल अचल संपत्ति जब्त करेगा।
घर घर तोड़ दिया जाएगा, तो उसके बच्चे बच्चे कहाँ रहेंगे, छोटे बच्चे हैं, पत्नी है, ओल्ड मदर फादर है।
जो भी सर सामान
संपत्ति को जब्त करें, सामान को जब्त।
बिहार के पुलिस वाला ना बताइए ना, Crpc वाली पुलिस के बताइए।
खाने पीने की वस्तु सामान को छोड़ करके बाकी जो होगा वो जब
आर्टिकल 21 को सेव करते हुए, अनुच्छेद 32 को बचाते हुए। अनुच्छेद 32 कहता है लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी, जो खाने की चीज़ है, पहनने की चीज़ है, डेली के रूटीन की चीज़ है, वो छोड़कर बाकी चीज़ क्या कर लिया जाएगा, अटैच कर ली जाएगी। सोफ़ा है, टीवी है, फ्रिज है, ठीक है ना, कंप्यूटर है, ये सब सब जो जो चीज़ें उसके घर से ली जाएगी उसकी तीन कॉपी बनाई जाती है, पूरा लिखा जाता है, चार कुर्सी, दो बेड, एक सोफ़ा, ये सब लिखा जाता है। उसकी जो तीन कॉपी में ओरिजिनल कॉपी होती है वो चली जाती है कोर्ट।
जो उसकी सेकंड कॉपी है वो उसके घर के सामने पेस्ट कर दी जाती है विजिबल प्लेस पर, और तीसरी कॉपी पुलिस स्टेशन पे रहती है। अब अगर वो जो भागने वाला व्यक्ति है, भगोड़ा व्यक्ति है, वो पुलिस, वो थाने पर सरेंडर कर जाता है, वो कोर्ट में सरेंडर कर जाता है और अपने घर के सामने चिपकी हुई, पेस्ट की हुई कॉपी को लेकर, तो जो जो सामान उसका अटैच किया गया है वो सब रिलीज़ कर दिया जाएगा, छोड़ दिया जाएगा कि तुम आ गए ना, चलो तुम्हारा सामान फिर वापस। लेकिन इसके बाद भी वो भाग रहा है, भाग रहा है, भाग रहा है, छिप रहा है। तो ये कहा गया है कि अगर छः महीने का समय और बीत जाता है तो जो उसका सामान अमान है, अच्छा ये जो अटैचमेंट का सामान है वो कहाँ जाएगा, कहाँ रखा जाएगा?
वो सागर में।
मालखाना में सर।
मालखाना में।
अच्छा,
हाँ, थाना के मालखाना।
सर माल खाना बोलते हैं उसमें रखा जाएगा।
थाना में सर।
सर।
थाने में, जज साहब के घर पर तो नहीं?
नहीं सर, थाने में एक अलग से जगह होती है माल खाना, जहाँ पे जब्त की हुई चीजों को रखा जाए।
अच्छा, तो धीरे धीरे वो तो जगह भर जाएगी तब फिर तो इसी के लिए बोला गया है।
उसके बाद अगर समय पे नहीं होगा तो फिर वो होता है ना रिसेलिंग वगैरह कर देते हैं।
तो ये ध्यान रखिएगा
दिया जाता है।
चीज है तो उसको बेच दिया जाएगा।
सेक्स
तीस दिन के बाद नीलाम कर दिया जाएगा।
नहीं, तीस दिन है, छः महीने का समय दिया गया है।
अगर खराब होने वाला चीज है तो उसको पहले भी बेच दिया जाएगा सर।
जैसे
जैसे मान लीजिए कोई ऐसा सामान है जो ये हो जाए।
देखो ये कहा गया है कि छः महीने तक का इंतज़ार किया जाएगा। अगर कोई ऐसी चीज़ है जो बहुत जल्दी ख़राब हो सकती है तो उसके लिए तुरंत ऑक्शन कर दिया जाएगा, और नहीं तो छः महीने बाद जो उसका बेड है, टीवी है, ट्रांजिस्टर जो जो लाया गया है सब ऑक्शन कर दिया, नीलामी।
अच्छा सर, कुर्की में एनिमल रहेगा तो उसको भी जब्त कर लेगा?
क्या चीज़?
कुर्की में एनिमल है किसी के पास, बफेलो या
अगर वो दुधारू है या खेती के कार्य के लिए तो नहीं। वैसे तो पुलिस वाले क्या करते हैं, खेत के फसल असल सब काट ले जाते, दरवाज़ा उखाड़ ले जाते हैं, तो आपको वो सब
अच्छा। जी।
बिहार में दरवाजा खिड़की सब ले लेते हैं सर।
नहीं दे।
सर हुआ है हमारे सामने का दरवाजा उखाड़ के ले गया।
सर तोड़ देता है, घर भी तोड़ देता है।
तो ऑफेंस करके आप लोग यूपी में आ जाया करिए, यहाँ दरवाज़ा से नहीं ले जाते।
सर अब तो
पुलिस वाले को सर, सर पुलिस वाले अगर क्या करेंगे, जब सामान ले करके कुर्की दिखा करके और कुछ पैसा ले बस उसी को दे देंगे। तो
सर भैंस को ले आया है कुर्की में तो उसको क्या करेगा?
दूहेगा और क्या बेचेगा, सत्तर रुपए लीटर दूध, हाँ, दही जमाएगा, लस्सी बनाएगा, ठीक है।
<laughs> दही जमा के दूध।
तो देखो ये कहा गया छः महीने बाद ऑक्शन कर दिया जाए। अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है, ऑक्शन का जो अमाउंट होगा वो कहाँ जाएगा?
जो नीलामी की धनराशि आएगी एक हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, वो जाएगी कहाँ?
नजारत में जमा।
कोषागार में।
ट्रेजरी ऑफ़िस। और ये देखो जो ट्रेजरी होती है इसको ध्यान समझो, कॉन्स्टिट्यूशन में पढ़ाया है। एक होता है consolidated fund of government of India, Bharat सरकार की संचित निधि। एक होती है consolidated fund of the state government, राज्य सरकार की संचित निधि। और डिस्ट्रिक्ट लेवल पर कंसोलिडेटेड फंड क्या है? ट्रेजरी ऑफिस। जो कोषागार होता है वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, उसको हम लोग कंसोलिडेटेड फंड कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं जिक्र किया गया है, लेकिन वो भी क्या है? संचित निधि है। ये जो सब पैसे होते हैं जो ट्रेजरी में जमा होते हैं, फाइनली जाता कहाँ है? स्टेट गवर्नमेंट को, सेंट्रल गवर्नमेंट को। वो अगर एक्ट सेंट्रल एक्ट है तो सेंट्रल एक्ट में जाएगा, अगर वो स्टेट एक्ट का है तो स्टेट गवर्नमेंट के पास जाएगा। यही सेंट्रल का और एक्साइज का क्या है, सेंट्रल का और स्टेट का क्या कंसोलिडेटेड फंड का एक सोर्स है, वो पैसा वहाँ चला जाता है। जैसे आप लोग देखते हैं कोई सामान आप लोग परचेस करते हैं, मान लीजिए आपने कोई एसी खरीदा, फ्रिज खरीदा, तो ज़रा बड़े ध्यान से उसके रसीद को देखिएगा। दो टैक्स लगते हैं,
C G S T S C S T.
C G S T, S G S T. क्योंकि आपने एसी खरीदा, इतने खुश है, आप ध्यान ही नहीं दे रहे हो, तो लिखा रहता है C G S T, central government का टैक्स बारह परसेंट। उसी में, उसी बिल में लिखा रहता है S G S T, state government का टैक्स। अगर मान लीजिए आपने कोई एसी खरीदा, उसकी कीमत तीस हज़ार रुपये है, तो तीस हज़ार का बारह परसेंट ले लेगा सेंट्रल गवर्नमेंट, बारह परसेंट ले लेगा स्टेट गवर्नमेंट, और टोटल का बना के तब आपको बिल बाउचर दिया जाता है। तो ये पैसा कहाँ जाता है? कंसोलिडेटेड फंड में।
सरकार सरकार के फंड में।
सरकार मत बोला करिए, सरकार तो लेमैन बोलता है कि मोदी ले लिए, बहुत से लोग तो गुस्सा करते हैं सब मोदिया ले लिए, तो ये सब आप नहीं बोलिएगा, आप पढ़े लिखे लोग हैं, आप बोलिएगा ये कंसोलिडेटेड फंड में है, ठीक। और यही गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की या स्टेट गवर्नमेंट की अपनी रेवेन्यू है, ठीक है। तो जो अटैचमेंट का पैसा आएगा, कुर्की का जो पैसा आएगा, वो पैसा कहाँ जाएगा? तो आप बताओगे ट्रेजरी ऑफिस में। ट्रेजरी ऑफिस क्या है? Part of the consolidated fund. अच्छा, बिकने के बाद ट्रेजरी में पैसा चला गया और तब वो हाजिर हुआ या पकड़ा गया, तब क्या होगा? सब कहानी पूरी हो गई, ट्रेजरी एजरी पैसा चला गया और तब पुलिस वाला किसी दिन उसको पकड़ के ले आया या खुद ही कोर्ट में सरेंडर कर दिया, तब ये अगर सही सही आंसर आप लोग बता देंगे तो आज का काम खत्म हो जाएगा। तो क्या ट्रेजरी का पैसा उसको दे दिया जाएगा वापस?
नहीं सर।
नहीं सर।
नहीं सर।
आप ध्यान रखिएगा कि इसलिए छः महीने का समय दिया जाता है। ध्यान रखिएगा कि प्रॉपर्टी को सीज करने के बाद, अटैच करने के बाद छः महीना और रोका जाता है उस प्रॉपर्टी को। आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, ले जाओ। लेकिन आफ्टर सिक्स मंथ वो बोलते हैं एक्सपायरिंग टाइम। जब एक्सपायरिंग टाइम हो गया, एक्सपायरिंग निकल गया, अब एक्शन हो गया, तो ट्रेजरी में पैसा जमा हो गया, अब आपको नहीं मिलेगा। अच्छा, तो जो पकड़े गए अब उसका क्या होगा? कोर्ट में सरेंडर कर गए,
का सर जो भी
अब प्रॉपर
वो भी जाएँगे जेल।
प्रक्रिया है प्रक्रिया चलेगा आगे सर।
तो जो आपने कोर्ट को तंग किया है, ना सम्मन पे आए, ना बी डब्ल्यू पे आए, ना एन बी डब्ल्यू पे आए, ना अटैचमेंट पे आए, तो कोर्ट क्या नाराज होके कोई पनिशमेंट देगा या बोलेगा आइए आज डिनर कराते हैं शाम को आपको?
प्रॉपर
क्या कराएगा कोर्ट?
सर डिनर ही करवाएगा जेल
अब जो भी
जुडिशियल कस्टडी में भेजेगा।
में।
हाँ, तो अब डिनर होगा जेल में शाम वाला, ठीक। Send to jail hundred percent court करेगा, सेंड हंड्रेड परसेंट कोर्ट जो है आज सेंड टू जेल करेगा, और फिर वहीं से जुडिशियल कस्टडी से ही आपके आगे प्रोसीडिंग को स्टार्ट करेगा। तो ये प्रोसेस इसलिए बनाया गया
बेलेबल ऑफेंस रहेगा तब तो
है।
बेलेबल ऑफेंस रहेगा तो बेल दे देगी कोर्ट।
कैसा बेलेबल है फिर? अच्छा, जो उसके ऊपर चार्ज लगा है,
जी।
हाँ, तो डिपेंड करता है कि कौन से ऑफेंस के लिए वो ये था, ठीक है। तो ये, ये ध्यान रखिएगा कि कोर्ट अगर कभी भी किसी को बुलाए, देखो आप लोगों को प्राइवेट लाइफ के लिए भी बता दे रहे हैं लॉ के प्रोविजन से, कभी भी कोर्ट आपको सम्मन बुलाए आप जाइए ज़रूर। आपने जहां इग्नोर किया तो वो इतनी बड़ी समस्या खड़ी हो, इतनी बड़ी समस्या खड़ी हो जाएगी, फिर आपको बचाने वाला कोई नहीं। जैसे मान लीजिए स्टेशन, वो क्या नाम है, एफआईआर हुई और इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर ने फाइनल रिपोर्ट लगा दिया, अभी पढ़ाएंगे आगे, ध्यान सुनो आप लोग। और फाइनल रिपोर्ट लगाने पर 2007 के बाद प्रोविज़न आ गया है कि कंप्लेनेंट को कोर्ट में आना पड़ेगा, परिवादी को जिसने कंप्लेंट किया था, ये बताने के लिए कि मुझे फाइनल रिपोर्ट एक्सेप्ट है या फाइनल रिपोर्ट पे वो प्रोटेस्ट करना चाहता हूँ। कोर्ट ने उसको नोटिस भेजा, नहीं आया, तो कोर्ट क्या करेगा?
अगर कंप्लेनेंट को नोटिस गई है कि आपकी, आपने जो एफआईआर लॉस कराई थी उस पर आईओ ने फाइनल रिपोर्ट लगा दिया, आपका क्या कहना है, और वो नहीं आता, तब क्या होगा?
वो, वो जो है कि
फाइनल एक्सेप्ट करेगा।
नो, बिल्कुल नहीं। सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग है, सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग है, ये कहा गया कि आप उसको विवश करिए कि मेरे पास आइए, आकर आप कल दो शब्द लिख कर दे दीजिए एप्लीकेशन कि मुझे आईओ द्वारा लगाई गई फाइनल रिपोर्ट मंजूर है, जाइए आप, छुट्टी आपकी।
एनबीडब्ल्यू।
लेकिन आप आना पड़ेगा आपको। जिस, जिस तरह आप दौड़ के थाने गए थे एफआईआर कराने, तो कोर्ट, कोर्ट में आने में क्या दिक्कत? ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि उसको कंपेल करिए कंप्लेनेंट को, और नहीं आता तो वही प्रोसेस शुरू, सम्मन, B W, N B W, attachment शुरू। वो चुप बैठने से काम नहीं चलेगा। आपने एफआईआर लॉस करा दिया था, फाइनल रिपोर्ट लगा गया, आप भीगी बिल्ली की तरह सोचे अब बैठ जाओ, चुप रहो, चुप रहने से काम नहीं चलेगा। आपको कोर्ट में फिजिकली अपीयर होना पड़ेगा। या तो आप लिख कर दो कि मुझे फाइनल रिपोर्ट मंजूर है, मैं मुकदमा नहीं लड़ना चाहता, या आप लिख कर दो कि मैं फाइनल रिपोर्ट मंजूर नहीं, मैं मुकदमा लड़ना चाहता हूँ, जिसको कहते हैं प्रोटेस्ट एप्लीकेशन। तो कहने का देखो मतलब ये है कि चाहे आप गवाह हो, चाहे फॉर्मल विटनेस हो, चाहे इनफॉर्मल विटनेस हो, चाहे आप आईओ हो, चाहे आप कोई व्यक्ति हो, अगर कोर्ट कभी भी आपको सम्मन करती है, और कोई भी कोर्ट करती है, पटना के कोर्ट करती है, भोपाल के कोर्ट करती है, प्रयागराज के कोर्ट करती है, कहीं की भी करती है, तो आप खुद नहीं जा सकते तो एक एडवोकेट को हायर करके आप ज़रूर कोर्ट में अपीयर करा देना कि वकील साहब ज़रा पता लगा लीजिए मुझे क्यों सम्मन के लिए बुलाया गया है। एडवोकेट कोर्ट में अपीयर होंगे अपने क्लाइंट की ओर से और ये जानने का प्रयास करेंगे कोर्ट ने मेरे क्लाइंट को क्यों सम्मन किया। और लेकिन आप सोचे कि अरे मैं तो रहता हूँ यहाँ पर, प्रयागराज के कोर्ट ने क्यों बुला लिया मुझे, गलत बुला लिया होगा। तो अपने तरफ से इंटरप्रिटेशन मत करिएगा कि गलत बुला लिया गया है, नहीं तो वही प्रोसीडिंग होगी जैसे अभी उसका सामान वामान सब बिका है, आप लोगों ने देखा। ठीक, तो इसको ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको सब लोग कंप्लीट कर डालना सिस्टमेटिक रूप में जैसे जैसे बताया गया है। ठीक है, कोई प्रॉब्लम किसी को तो नहीं? चलिए।